अंतरास्ट्री योग दिवस के मौके पर बीजेपी प्रदेश कार्याले में युवा कारिकरम कायोजन किया गया। प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सितंबर 2014 में इसका प्रस्ताव रखा था। इसलिए 450 अस्थानों पर लाइव होकर और 1650 अस्थानों पर योग दिवस मनाया गया। क्या है ये खास रिपोर्ट और क्या कुछ कह रहे हैं डिप्टी स्टी एम तारकिशोर प्रशाद और केंद्रिय मंत्री रविशंकर प्रशाद आपको सुनवाते हैं। योग हमारी प्राचिन काल से एक धरोहर रही है। हमारे रिशी मुनियों ने इस परंपरा को हजारों बर्सों से कायम किया। और अंतराष्टिय मानता हमारे भारत के स्वस्वी प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र भाई मोदी ने 2015 से 21 जून को संजुक्त राश्ठंग में इसे पेस करके लागू कराया। और 21 जून पूरे वर्ष का सबसे लंबा दीन होता है और इसके पीछे भाव यही है कि हम लंबा जीवन जीएं, स्वस्त रहें और आपने देखा होगा कि कोरोना का जो संक्रवन के प्रभाव को रोकने के लिए जो स्वास से समंधेत जो दवाएं हैं, जो उप्चार हैं, उसके अलावा योग के महत्व का समझ पूरे विश्व को बेहतर ढंक साया और हम स्वसन करिया करके हम अपने मानव सरीर में आक्सिजन की मात्रा को कैसे बढ़ाएं, कैसे अपने जीवन को लंबा करें, यह योग के द्वारा ही संभव हो पाया, योग एक विज्ञानिक स्वरूप है और योग, मन, सरीर और विवेक को कहीं कहीं सामझस अस्थापित करता है होना की विपरीत परिस्थितियों में भी योग हर घर में रहे और या एक इम्मुनिटी बूस्टर का काम करें, इसलिए आज विहार प्रदेश भारतिय जंता पार्टी ने साड़े 400 इस्थानों पर लाइव हो करके आपके देख रहे सामने, साड़े 400 इस्थानों पर इसलिए मंत्री, विधायक, विधान पार्शा, जिला ज्यक्ष, मेंडल ज्यक्ष शामिल थे उनका लाइब रिले हो रहा था और साड़े सुल्ला सौ इस्थानों पर आज योग दिवस बनाए गया है अपने घर में अपने निवास पर 20 व्यक्तियों के साथ इतने इस्थानों पर योगा हुगा ये योग भागतिय संस्कृति और संस्कार के एक बहुत बड़ी धरोर है लेकिन हमें गर्व है अपने मानिये प्रधान मंति नरेंदर बोदी जी पर उन्होंने इस धरोर को आज दुनिया के सामने इतने प्रभावी रूप से योग जिवस के रूप से प्रसुत किया है और कर नोना काल में जैसा मानिये प्रधेश अब्दक जी ने बताया इसकी व्योगिता स्वास्क्रिया शरीर को मजबूत करने और चिरंतन मानस के लिए जो योग का योगदान है वो अपने आप में बहुत अनुकरनी है तो हम लोग के लिए बहुत गवरव की बात है हम लोग सभ आता है कि योग अब एक आंदोनन है स्वास्त के लिए सद्धाव के लिए और तो आपने सुना पूरे कारिकरम को आपने देखा जो जो भाजपा के प्रदेश कारयाल है पटना में आउजित किया गया मंत्री गण भी मौजूद रहें ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नीशन भारत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए